है हेलो आप सभी का सवागा थे आज के देखेंगे बिहार पब्लिक सर्विस कमिशन के दवरा केलेंडर को अपडेट किया गया और उसमें जानेंगे कि आपका एक्जाम कब है और रिजल्ट और अगरा कब आने वाला है स्टार्ट करते हैं यहां पे देख सकते हैं 122 अब और उसका रिजल्ट प्रविक्ष वाता है फिलिम्स का उनीश नौध 2012 को और फिर उसका जो कम्प्लीट फ़ाइनल रिजल्ट आएगा एक तिन दोजर टेस्को रिजल्ट आने वाला है उसी तरह लेक्ट्ट्रा सिबिल का भी रिजल्ट फाइनल आपका आने वला है एक तिन दो जर्टेस को ठीक है लिक्षिराइब एल्टोरिक्स एन इंग्लिज रिजल आएगा आपको एक तिन दो जर्टेस को आने वाला एक मार्स को रिजल आने वाला है उसका अब जो इसका मेन एक्जाम है बीपीज़ी का 67 और 68 से उसका रिजल्ट आएगा और इसका इंटर्व्यू स्टार्ट होगा एंगरा अट दो जर्टेस को आएगा ठीक है उसी तरह आएग्जाम हो चुका है तो एक्जाम हुआ था अपका 39-22 को और उसका रिजल्ट आए था सत्रा 11-22 को और उसका एक्जाम कंडेक्ट हुआ था इस बारा 12-22 से साथ 12-30 का और इसका फाइनल मेंस का रिजल्ट आएगा 14-30 को इंटर्व्यू स्टार्ट होगा 29 महीं से इसका में इसका में एक्जाम है इसके अलावा कर बात करें एसिस्टेंट इंजिनियर सेविल का एक्जाम हुआ इसका रिजल्ट आने वाल अब इसका रिजल्ट में टीवीटी लगा हुआ है ठीक है टूबी डिसाइड एंड उसी तरह बात करें तो जीरो साथ 12-20 का भी अभी टीवीटी लगा हुआ है और इस तब जो भी एसिस्टेंट इंजिनियर के एक्जाम हुआ था सिविल मेंकिन जाबा तो वहा था 12-20 को और इसका मेंज पर गड़क्ट्वा था आठ एकारा दो जर्बास से नोगारा दो जर्बास को इसका रिजल्ट आगा तेरा चार दोज़र तेसको और इसका इंट्रवीट श्टार्ट होगा 305 बजर तेस से टीकाइस का फाइनल इजल्ट आएगा 24 206 के लिए 1211 222 और 1122 और इसका रिजल्ट आने वाला एक तीस तीन दोजर थेस्कों आने वला यह आई चलते दो नेक्स्ट एक्जाम के बारे में इसका जो नेक्जाम है वाला एक्जाम ग्जाम आये के लिए 20822 को इसका रिजल्ट पबिस हुआ आपका मेंस के लिए को और इसका इंटर्व्य होगा बारा छे दोजर तेस से सब्सक्राइब को आएगा तो जो में में एक्जाम है उसके मैं होगा चार से दोजर तेस को और इसका रिजल्ट आएगा चार सा दोजर तेस को और अभी इसका मेंस और इंटर्व्य का भी डेट डिसाइड नहीं हुआ है केलेंडर का अब यहां पर आप अपना एक्जाम एकोडिंग देख सकते हैं ओके धन्यवाद